तो जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था, Zhou Yuan अब तैयार हो जाता है और अचानक से गायब होता है और चीबेई के सामने प्रकट हो जाता है। अब आगे, फिलहाल यह सीड प्लेटफॉर्म पे था और यहाँ का स्पेस थोड़ा अलग था। चीबे Zhou Yuan को देखता है और कहता है, मतलब तुम्हारे में हिम्मत तो है जो तुम यहाँ पर आ गए। Zhou Yuan भी हंस के कहता है, तुम मुझे ऐसा दिखा रहे हो जैसे मानो मैं सेंट बैटल प्लेटफॉर्म पे हूँ। अब चीबे को भी गुस्सा आता है, ये कहता है तुम्हारी जबान बहुत लंबी है। उसके बाद ये कहता है तुम्हारा सर यहीं पे उड़ा दूंगा और तुम्हें मारने के बाद सेक्रेड रेस में वैसे भी मेरा नाम और बढ़ जाएगा। चीबे इस दौरान ये अपने जेनेसिस के को रिलीज कर रहा था जो कि 140 बिलियन था। Zhou Yuan को भी समझ में आता है कि सच में ये AIG से कहीं ज़्यादा स्ट्रॉन्गर है। अब Zhou Yuan अपने फाउंडेशन को रिलीज करता है जो कि 110 बिलियन था। साथ में ये अर्थ सेंट रून और प्रमोशन दोनों को यूज करके अपने पावर को 120 मिलियन तक पहुंचा देता है। Zhou Yuan यहाँ पर रुकता नहीं है, ये अपने ग्रेट फ्लेम डेविल बॉडी को भी एक्टिवेट कर देता है। और अब तो इसका जो फ्लेम डेविल बॉडी था वहां पे कल्टीवेशन के बाद इसमें भी काफी चेंजेस आए थे। इसके बॉडी पर कई सारे लावा वाले पैटर्न्स को देखा जा सकता था। और युवान इस दौरान बोलता भी है, the great flame devil flame eye world. इसके चेस्ट में बहुत सारे मैग्मा टाइप के कुछ पावर निकलने लगते हैं। चीबे हैरान था, ये कहता मुझे लगा नहीं था कि तुमने अपने ब्लड को और की को इस लेवल तक रिफाइन कर लिया है। अब चीबे अपने लॉ डोमेन को एक्टिवेट करता है जो कि 2500 फीट के रेंज में था और ऐसे ये थाउजेंड बोन डोमेन कहता है। Zhou Yuan जैसे अपने लावा से अटैक करता है, ये अपने डोमेन से एक वॉल बना देता है हड्डियों का और इस अटैक को ब्लॉक कर देता है। साथ में ये हाथों में एक वेपन लेके था जिसे ये बोन गॉड ग्रिप कहता है और युवान का जो अटैक आता है उसको ये काउंटर कर देता है। पर चीबे जब काउंटर करता है तो ये इस बात से हैरान था कि हालांकि युवान के अटैक को इसने डिसॉल्व कर दिया पर युवान को कुछ हुआ नहीं था। चीबे के आसपास का स्पेस एक बार फिर से क्रैक्स टाइप आते हैं और एक बंदा काफी तेजी से इसकी तरफ लाइटनिंग बोल्ट के समान अटैक करता है। चीबे हैरान था और हंसता भी है कि तुम मेरे लॉ डोमेन में एक स्नीक अटैक करना चाहते थे, पर जब ये ध्यान देता है तो ये हैरान था क्योंकि वो युवान नहीं था बल्कि युवान के जैसा दिखने वाला सिल्वर कलर का बंदा था। और चीबे जब उसे अटैक भी करता है तो उस सिल्वर शैडो को कुछ होता नहीं है, थोड़ी बहुत इंजरी आती है। पर इस दौरान दूसरा वाला यानी silver shadow seven rays of rainbow light attack इसकी तरफ बढ़ा चुका था और चीबे इससे खतरनाक लेवल का डेंजर फील कर सकता था क्योंकि ये एक सेंट जेनेसिस आर्ट था। पर चीबे भी होशियार बंदा था, इसे मालूम था कि Zhou Yuan खतरनाक है, ऊपर से ये दिखाता नहीं पर इसे पता तो था ही, तो ये पूरी तैयारी के साथ आया था। और बदले में ये भी अब एक सेंट जेनेसिस आर्ट यूज करता है, स्केलेटल पेपर आर्मर। तो इसके आसपास एक वाइट पेपर आर्मर बन जाता है जो कि मानो हड्डियों के समान ही होगा। अब ये जो सेवन स्वॉर्ड लाइट्स थी आके इसके आर्मर से टकराती है।
और चीबे यह लगातार ऐसा पीछे हटने लगता है। आर्मर में इसके क्रैक भी आने लगे थे। आर्मर इसका फाइनली टूट जाता है, पर सेवन स्वॉर्ड लाइट्स ये भी डिसॉल्व हो जाती हैं। पर स्वॉर्ड की थी तो काफी शार्प, तो थोड़ा बहुत ही सही, पर इसके बॉडी में इंजरीज तो हुई थी और एक पेन ये फील कर सकता था। अब Zhou Yuan जो था ये अपग्रेड हो चुका था, तो ये seven rays of light summon कर सकता था, पहले नहीं कर पाता था ये। Zhou Yuan भी बदले में कहता है तुम काफी सावधान हो। चीबे भी मन में सोचता है कि ये बंदा सच में काफी धूर्त है, लेकिन मैंने जितना सोचा था ये उससे ज्यादा स्ट्रॉन्गर है। अब चीबे कहता है क्योंकि अब तुम्हारा स्नीक अटैक तो फेल हो गया है, तो मेरी बारी। Zhou Yuan भी हंसता है कि किसने कहा, और ये हंसता है। अब चीबे फिर से स्वॉर्ड की को दोबारा से फील करता है। यह हैरान था। सेवन रेज ऑफ लाइट फिर से निकलती है, तो एक बार Zhou Yuan ने यूज किया था, इस बार सिल्वर शैडो ने। अब इतना जल्दी तो ये वो पेपर आर्मर फिर से बना नहीं सकता था, तो फिलहाल ये, ये अपने लॉर्ड डोमेन को पूरे पावर पे एक्टिवेट करता है और अपने आसपास वॉल ऑफ बोन्स बनाने लगता है। तो फिलहाल अब ऐसा है कि सिल्वर शैडो भी seven rays of light use कर सकता है और Zhou Yuan भी। अब इस बार जो सेवन स्वॉर्ड्स ऑफ लाइट थी ये इसके बोन वॉल को क्रैश कर देती है और चीबे की बॉडी से जाकर टकराती है। लोग भी अवाक थे, इन्हें समझ में नहीं आता है क्या Zhou Yuan ने सच में चीबे को मार दिया। पर ए आई टू वन जी की आवाज़ आती है जो कि दूसरा बैटल अपना लड़ रही थी कि Zhou Yuan केयरफुल रहना। Zhou Yuan को पहले से पता था कि ये सेवन स्वॉर्ड लाइट्स चीबे को इंजर्ड कर सकती हैं, मार तो नहीं सकती है, पावर इसको पता था, इसलिए Zhou Yuan आगे भी नहीं आता है। तो जहाँ पर चीबे था पहले वो एरिया पूरा कोलैप्स कर जाता है और चारों तरफ ग्रे शौरा फैलने लगती है और आवाज आती है law domain power, the coffin of blood and bones. और Zhou Yuan फील करता है मानो एक फोर्स इसके ऊपर लॉक्ड हो। Zhou Yuan जैसे पीछे हटता है इसके पीछे में कॉफिन प्रकट होती है, यानी ताबूत, और Zhou Yuan मानो इसके अंदर निगल लिया जाता है। कॉफिन तुरंत ही बंद हो जाती है। कॉफिन के अंदर एक अलग स्पेस था। ए आई किंग वगैरह इस समय काफी नर्वस हो जाते हैं। ए आई जी पहले ही कहता है मैंने पहले ही कहा था कि ये भी कुछ नहीं कर सकता, खुद ही मारा जाएगा। ए आई जी को मालूम था, तभी तो ये चीबे के सामने नहीं आया था। अब चीबे बाहर आता है और अपने इस कॉफिन की तरफ देखता है और कहता है कि Zhou Yuan तुम हो बहुत टैलेंटेड, पर अभी एडवांस नासेंट सोर्स पे आओ, तुमने मुझे इस लेवल तक फोर्स कर दिया, वही तुम्हारे लिए बड़ी बात है। मेरे इस पावर को बस लॉर्ड डोमेन वाला बंदा ही काउंटर कर सकता है। अब तो तुम अंदर में ही ब्लड और हड्डियों में बदल जाओगे, लेकिन मुझे अफसोस है कि मैं तुम्हारा सर वापस लेके नहीं जा पाऊंगा। पर अंदर में एक आवाज आती है कि लॉर्ड डोमेन स्टेज पावर तुम्हें क्या लगता है मेरे पास नहीं है। इधर बाहर में चीप है पूरा कॉफिन का पावर यूज कर रहा था ताकि Zhou Yuan को खून और हड्डियों में बदल दे, पर जैसे ही वो पावर अंदर में युवान को प्रभावित करने वाला था, युवान बोलता है हेवनली पनिशमेंट। तो कांगजुआन सेंट स्टैम्प का ये तीसरा रून था अगर आपको याद हो तो। चीबे भी हैरान था क्योंकि युवान के आसपास, क्योंकि बाहर से ये ऑपरेट तो कर ही रहा है, एक लॉ डोमेन पावर फील करता है। और हैरानी की बात यह थी कि युवान अभी एडवांस नासेंट सोर्स पे है। मिनिमम जब तक आप स्यूडो लॉ डोमेन पे नहीं जाओगे, लॉ डोमेन पावर आता नहीं है, तो इसके पास कैसे आया? पर फिर भी ये अपने पूरे पावर को युवान की तरफ भेजने लगता है कि इस बार तो इसे जाने नहीं दूंगा। इवन ये अपना एसेंस ब्लड भी यूज करता है और टेक्निक जो यूज करता है अंदर में nine blood red talisman power, ताकि युवान को इन टैलिस्मैन्स में बांध सके। और ये कहता है Zhou Yuan, अब तो तुम्हारा मरना पक्का है, लेकिन तुमने मुझे बहुत अलग लेवल तक फोर्स कर दिया है। ए आई टुआनजी भी इस दौरान डर जाती है, हालांकि अपना बैटल लड़ रही थी, क्योंकि Zhou Yuan ये बैटल तो इन लोगों के लिए लड़ रहा था और इनको पता था कि Zhou Yuan का टुनटुन यानी कि टाउटी एंसेस्टर के साथ अच्छा रिलेशन है, तो फिर वो है वो क्रिएट कर सकते हैं। टुआनजी अब एक्शन लेने ही वाली थी, पर अचानक से एक वाइल्ड पावर सभी लोग यहाँ पर फील करते हैं। वो जो ग्रे यानी बोन लॉ डोमेन का कोरोजन पावर था, मानो अब युवान का कुछ कर ही नहीं पा रहा हो। और Zhou Yuan भी फील करता है ये जो हेवनली पनिशमेंट सेंट रून्स है इसका पावर अलग है। अब इसके पावर को ये ठीक ठाक लेवल पर यूज करने लगा था और Zhou Yuan को अगर इस कॉफिन से निकलना है तो इसको ये एक ही तरीके से डिस्ट्रॉय कर सकता है, पूरा खतरनाक लेवल का पावर लगा के। और फिलहाल ये अपने नासेंट सोर्स का पूरा पावर यूज करता है और इसके जो डिवाइन ड्वेलिंग में हेवनली पनिशमेंट रून था उसको भी फुल पावर तक एक्टिवेट करता है। इतना ज्यादा पावर था कि इवन युवान के हाथों में क्रैक्स आने लगते हैं, पर इसे संभालने के लिए ये सेंट ग्लास बॉडी को एक्टिवेट कर चुका था। अब युवान के आसपास मानो इनफाइनाइट लाइट जन्म ले रही हो इसके लॉ डोमेन के अंदर, और वो इकट्ठा होकर के एक येलो आयरन रॉड में बदल जाती है, जिसे युवान हेवनली पनिशमेंट रॉड कहता है। और इसमें पावर अलग लेवल पे हो जिसे शायद युवान भी संभाल नहीं पा रहा था। और युवान इसे चलाता है और बोलता है heavenly punishment saint rune, heavenly punishment rod. चीबे जो कि बाहर में स्माइल कर रहा था और बोल रहा था कि Zhou Yuan जाओ मरो। वही टुआनजी अब इधर आने ही वाली थी, पर तभी कॉफिन से एक बूम जैसा एक्सप्लोजन होता है। चीबे जब तक रिएक्ट कर पाता, हेवनली पनिशमेंट रॉड सीधा आकर के इसकी बॉडी पे लगता है। और मोमेंटम इतना खतरनाक था इस येलो रॉड का कि चीबे को समय ही नहीं मिलता है। हालांकि अपने बीस्ट फॉर्म में आ चुका था, फिर भी शायद ये काम का नहीं था। येलो रॉड इसे पूरी तरह से वहां पर खाक कर देता है। Zhou Yuan इस समय इसका भी चेहरा पेल हो चुका था, पर चीबे इसकी खोपड़ी उड़ जाती है। लोग यहाँ पर हैरान थे, इवन ए आई टुआनजी भी एक समय के लिए फ्रीज हो जाती है। ये जानती थी कि चीबे इनके जैसा स्ट्रॉन्गर नहीं था, बट फिर भी अच्छा खासा लेवल पे था। ए आई किंग अपनी फिनिक्स आंखों से देख रही थी और फिलहाल थोड़ा रिलैक्स फील करती है। खास करके अब जिंग होंगिंग, मेंग चोंग वगैरह को दिखाया जाता है जो कि इंजर्ड तो थे पर अवाक थे, और इन्हें एक ही चीज समझ में आता है, Zhou Yuan से दुश्मनी सही नहीं है। ए आई जी तो मतलब उसको समझ में नहीं आ रहा था कैसे रिएक्ट करे। समझ चुका था कि अब कुछ भी Zhou Yuan के खिलाफ बोलेगा तो इसकी बेइज्जती ही है। Zhou Yuan खुद इधर हैरान था इस पनिशमेंट रॉड के पावर को देखकर। हालांकि Zhou Yuan इसका हाथ भी इंजर्ड हो चुका था जिस हाथ में इसने पनिशमेंट रॉड को पकड़ा था। हालांकि Zhou Yuan वीक फील करता है पर दिखाता नहीं है, क्योंकि यहाँ पर अभी भी बहुत सारे एविल बीस्ट वगैरह थे। इवन एविल बीस्ट के क्लैन के लोगों के भी यहाँ पर पसीने छूट रहे थे।
Zhao Yuan फिलहाल यहाँ पर रिलैक्स करता है और अपने एंसेस्ट्रल ड्रैगन स्क्रिप्चर को एक्टिवेट कर देता है ताकि यूनिवर्स से जेनेसिस की एब्जॉर्ब करके अपनी बॉडी को, यानी जो हाथ थोड़ा सा क्रिपल्ड हो गया है, उसे रिकवर कर सके। Zhao Yuan इस दौरान ए आई टुआनजी और टुनटुन की तरफ देखता है। अब क्योंकि मेन बंदे चीबे को ये हरा चुका था जो कि सेंटर प्लेटफॉर्म को कनेक्ट कर रहा था, तो उन दोनों के भी औराज अब गिरने लगते हैं। थोड़े ही समय में टुआनजी और टुनटुन भी अपने अपने अपोनेंट्स को पीछे फेंक देते हैं। वहीं Zhao Yuan लगातार अपनी ऑरा को रिकवर करते रहता है, पर Zhao Yuan इस दौरान सेंट डिकोडर रून को एक्टिवेट करता है और एंसेस्ट्रल स्पिरिट माउंटेन पर वो जो फेंडिस की था वो और भी इंक्रीज हो रहा था जैसे जैसे ये बैटल चलते रहते हैं। और कई सारी से ब्लडी रेड वर्टेक्सेस यानी कि ब्लैक होल्स टाइप दिखते हैं, बट ये रेड होल्स थे। पर ये पावर कहाँ पे जा रहा था युवान को ये चीज़ समझ में नहीं आता है। इसका मतलब यही था कि वो जो ब्लैक रोब्ड मैन है उसने लंबा चौड़ा प्लान किया था। तो फिलहाल ची युवान और ची क्यू भी अपने बैटल हार चुके थे। अब ची युवान और ची क्यू इनकी बॉडी एक्सप्लोड कर जाती और इनका जो ब्लडी हो रहा था वो भी उसी जो रेड होल्स थे उनमें मिक्स होने लगता है। हालांकि ये बाकी नहीं फील कर सकते थे। और अचानक से वो मिस्टीरियस ब्लैक रोब्ड मैन फिर से प्रकट होता है। टुआनजी फिर से कहती है तो चूहा फिर से आ गया। इस बंदे का नाम था ची जुआन और टुआनजी से पूछती है कि तुम यहाँ पे कर क्या रहे हो। ची जुआन स्माइल करता है और कहता है ऑफकोर्स एंसेस्ट्रल स्पिरिट माउंटेन के लिए कि वैसे भी ये जगह तुम लोग यानी वांसो हेवन वाले लंबे समय से लेके हो, अब हमारी बारी है। तुम्हें लगता है कि यहाँ पर बस सीड बैटल प्लेटफॉर्म है, पर उसके ऊपर भी कुछ है जो कि तुम लोगों को पता नहीं है। पहली बार ये चीज़ टुआनजी वगैरह को सुनने को मिलता है। चीज़वान स्माइल करता है कि तुम लोगों को ये लगता होगा कि मैं ऐसे ही बोल रहा हूँ, फिर मैं तुम्हें दिखाता हूँ। Zhao Yuan सेंट डिकोडर उनसे इसे देख रहा था और जो भी वो फेंडिस की था, जो भी इसके बंदे मरे होंगे शायद, ये उनकी ऑरा को अपनी बॉडी में मर्ज कर रहा था। Zhao Yuan चिल्लाता है कि उसे रोको, पर तब तक शायद लेट हो चुका था। और चीज़ वान इसका फाउंडेशन देखकर लोग हैरान थे, 300 बिलियन जेनेसिस की स्टार्स। इवन Zhao Yuan भी हैरान था, यार ये तो मेरे से भी ज़्यादा खतरनाक है। पर इस दौरान ये जो एंसेस्ट्रल माउंटेन था ये वाइब्रेट करता है और यहाँ पर एक क्रिम्सन बैटल प्लेटफॉर्म देखने को मिलता है, जो कि ये जो सीड बैटल प्लेटफॉर्म होते हैं इनसे भी एक हाई लेवल का प्लेटफॉर्म था, जिसे हम सुप्रीम बैटल प्लेटफॉर्म भी कह सकते हैं। सभी जानते थे कि यहाँ पर अब चीज़ वन का मुकाबला कोई कर ही नहीं सकता। सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट थी ए आई टू वन जी, पर इसका भी फाउंडेशन 150 बिलियन था। भाई बात सीधी सीधी ऐसी है कि 300 बिलियन जेनेसिस की स्टार्स लॉर्ड ओमेन स्टीज का बंदा का होता है, बट फिलहाल ये चीज़ वन का था क्योंकि इसने बहुत सारे की पावर को एब्जॉर्ब किया था, लेकिन फिर भी इसका पावर स्यूडो लॉ डोमेन में ही था, क्योंकि यहाँ पर रेस्ट्रिक्शन था कि लॉ डोमेन का बंदा नहीं आ सकता। तो कोई सीक्रेट टेक्निक से इसने अपने पावर को इस लेवल पर मेंटेन किया था और इसका माइंड भी स्टेबल था। और बड़ी बात यह थी कि उस बैटल प्लेटफॉर्म पर इसको वही ललकार सकता है जिसका फाउंडेशन मिनिमम 300 बिलियन पे हो।
तभी वो उस प्लेटफॉर्म पर जा भी सकता है। अब टुआंजी वगैरह पीछे जो नहीं जा सकते थे, नहीं तो इनके वंशु हेवन का नाम खराब होता। फिलहाल सभी का डिस्कशन होता और युवान ये सोच रहा था कि सेंट लेवल के बंदे जो देख रहे हैं बैटल वो क्यों नहीं आ रहे। तो टुआंजी बताती है अगर वो लोग आएंगे यहाँ पर तो यहाँ पर जो भी बीस्ट वगैरह रहते हैं, यानी एनिमल्स ये सब, सभी मारे जाएंगे, क्योंकि dragon spirit utopia saint level के बंदों का पावर झेल नहीं सकता। तो जो भी करना है हमें ही करना है। पर इस बार युवान भी पहली बार थोड़ा सा वीक फील करता है। इवन जब इसने जियूटा जियूटा या जो भी नाम था उस बंदे का, सेक्रेड रेस का जो हेवन प्राइड था, उसके सामने भी इतना ज़्यादा लाचारीपन फील नहीं किया था, क्योंकि युवान का जेनेसिस की फाउंडेशन 110 बिलियन है, बड़ा करके 120 बिलियन कर सकता है, पर सामने वाला बंदा इसका डबल ट्रिपल है। पर इस दौरान टुनटुन कहता है कि मेरे पास एक तरीका है कि मैं मर्ज हो सकता हूँ। तो बाकी लोग का मानना यह था कि इससे टुआनजी वगैरह के साथ मर्ज होना चाहिए, पर यह तुरंत ही बोलता है कि नहीं, बस मैं युवान के साथ मर्ज हो सकता हूँ, क्योंकि जब भी ये मर्ज होगा तो सामने वाले के डिवाइन ड्वेलिंग में जाके बैठ जाएगा, और इसमें खतरा भी है कि सामने वाला इसे रिलीज ना करे बाद में। ट्रस्ट इसका किसी पर नहीं था, बस युवान को छोड़ के। तो ये सीधा बोलता है कि मैं उसी के साथ मर्ज हो सकता हूँ जिसने मेरा ब्लड लिया हो पहले, और वो युवान है, इसने मेरे ब्लड को रिफाइन किया है। हालांकि युवान को भी पहले गुस्सा आता है कि टुनटुन के साथ मर्ज कैसे होऊंगा, पर टुनटुन बताता है ये वैसा वाला मर्ज नहीं है, मैं तुम्हारी डिवाइन ड्वेलिंग में जाके बैठ जाऊंगा और तुम मेरे पावर्स को यूज कर पाओगे। ज़ाओ फिर मान जाता है कि ठीक है, ट्राई करके देखते हैं, अब सक्सेसफुल होगा या नहीं वो बात की बात है। चीज जुबान जो कि सुप्रीम बैटल प्लेटफॉर्म पर था, इन चीज़ों को देख रहा था और कहता है एक्टिंग करना बंद करो। ज़ाओ इधर अपने माइंड को रिलैक्स करता है ताकि टुनटुन इसके बॉडी में एंटर कर सके। टुनटुन एंटर करने की कोशिश करता है पर ज़ाओ अपने माइंड को शांत नहीं कर पाया था, तो टुनटुन पीछ बाहर फेंक दिया जाता है। टुनटुन फिर से समझाता है कि दिमाग को शांत करो। ज़ाओ गुस्से में कहता है ये नेचुरल रिफ्लेक्स है भाई, मैं अपने बॉडी में किसी को कैसे एंटर करने दूंगा। अब फिर से टुनटुन ब्लैक लाइट्स में बदलता है और ज़ाओ के बॉडी में एंटर करता है। ज़ाओ शांत था, इस बार टुनटुन इसके बॉडी में एंटर कर जाता है और युवान एक अलग पावर फील करता है, मानो उसके मेरिडियंस में एक पावर कंबाइंड हो रहा हो। ज़ाओ भी क्रॉस लेग्ड बैठा था और ये फील कर रहा था इसका पावर बढ़ रहा है। अब ज़ाओ की बॉडी भी ट्रांसफॉर्म होने लगती है, इसका जो सर था वो टुनटुन के जैसा हो जाता है और बॉडी ज़ाओ की रहती है। टुनटुन बोलता तो है पर आवाज ज़ाओ की निकलती है। लोगों को समझ में नहीं आ रहा था क्या ये सक्सेसफुल है, पर टुनटुन अंदर से बोलता है ये फेल हो चुका है, फिर से ट्राई करना पड़ेगा। अब ये लोग लगातार ट्राई करते रहते हैं और टुआंजी वगैरह को समझ में आ जाता है कि इस फॉर्म को कंट्रोल करना कितना टफ है। बात ऐसी थी कि टुनटुन के ब्लड लाइन को, यानी क्योंकि वो होली बीस्ट है, कोई ऐसा पावर कंट्रोल कर पाए तब तक शायद ये फॉर्म मर्ज नहीं हो सकता।
अब Zhou Yuan सोचता है याओ याओ जो है टुनटुन के ब्लड लाइन को कंट्रोल कर सकती है, यानी इसके बॉडी में वो डिवाइन मैटर था जो एक बार इसने याओ याओ ने दिया था। तो अगर वो उस पावर को ये सम्मन कर पाए तो टुनटुन के ब्लड लाइन को ये सप्रेस कर सकता है। ये फिर से टुनटुन से बोलता है कि एक बार फिर ट्राई करते हैं। टुनटुन का ब्लड लाइन पावर फिर से Zhou Yuan के बॉडी में एंटर करता है, जो कि काफी एकदम गुस्से में था, मतलब ब्लड लाइन है तो ऑब्वियसली। पर इस बार Zhou Yuan डिवाइन मैटर को टुनटुन के ब्लड लाइन को सप्रेस करने के लिए ले जाता है। पर इस बार जो फोर्स निकल रहा था इससे आई टू वन वगैरह पीछे फेंक दिए जाते हैं और काफी एक्साइटमेंट के साथ ये Zhou Yuan की तरफ देखते हैं, क्या ये सफल हो गया। वहीं दूसरी तरफ मंकी क्लैन में याओ याओ को दिखाया जाता है जो कि वाइन पी रही थी और अचानक से देखती है कि Zhou Yuan और टुनटुन ये ब्लड लाइन अपना मिक्स कर रहे हैं, डिवाइन मैटर भी एक्टिवेटेड है, ये कर क्या रहे हैं। तो Zhou Yuan के आसपास एक अलग ही स्टॉर्म सा एनर्जी क्रिएट हो गया था। धीरे धीरे माहौल शांत होता है। Zhou Yuan अभी भी ह्यूमन फॉर्म में था, पर पहले से ये लंबा दिख रहा था, थोड़ा पतला था, बाल इसके थोड़े से गोल्डन कलर के हो गए थे। अगर किसी ने गोजीटा वाला फ्यूजन देखा हो तो वो भी शायद थोड़ा अलग होगा, बट कुछ वैसा ही समझ लो। ड्रैगन बॉल उम्मीद है देखते ही होगे। तो फिलहाल फ्यूजन सक्सेसफुल हुआ था। Zhou Yuan फील करता है इसका फाउंडेशन अब 300 बिलियन पहुंच चुका था। अंदर से टुनटुन की आवाज आती है क्योंकि तुम्हारे पास मेरा स्ट्रेंथ है। पर Zhou Yuan को बोलता है ये सब तो ठीक है, ये बाल तुम्हारे मुझे अच्छे नहीं लग रहे हैं। टुनटुन अभी शांत हो जाता है, गुस्सा तो इसे आ ही रहा था। इधर चीजवान भी देखता है और ये खुद हैरान था। अब Zhou Yuan सबसे बोलता है कि मैं जा रहा हूँ प्लेटफॉर्म पर, जो भी होगा देख लेंगे। Zhou Yuan supreme battle platform पर अब लैंड करता है और ये फील करता है यहाँ पर एक अलग प्रेशर है, अगर उसके नीचे का कोई भी बंदा आया यानी 300 बिलियन का, तो यहाँ पर उसकी चटनी बन जाएगी। चीजवान भी हंसता है, इंटरेस्टिंग कि तुम एक चीटिंग मेथड यूज कर रहे हो, पर कोई नहीं। Zhou Yuan भी हंस के कहता है लगता है कि तुम्हें ये लगता है कि तुम अपने एबिलिटी के दम पर खड़े हो, बाकियों की ऑरा एब्जॉर्ब करके बैठे हो। टुनटुन अंदर से चिल्लाता है कि Zhou Yuan इसे मार दो। वहीं चीजवान भी कहता है यार अगर ऐसे ही मैं जीत जाता तो मजा क्या आता, और इस बार मैं जीतूंगा तो मेरे हाथों में अल्फा बीस्ट का ब्लड लाइन भी होगा और इससे अच्छा सेलिब्रेशन क्या हो सकता है। अब चीजवान एक अटैक करता है जिसमें मानो बहुत सारे बीस्ट के स्पिरिट्स हो जो कि Zhou Yuan की तरफ बढ़ने लगते हैं और ये सब एक ब्लैक वॉर्टेक्स में बदल जाते हैं। पर Zhou Yuan भी इस दौरान डेवोरिंग पावर को यूज करता है और जितने भी स्पिरिट्स थे मानो उनको डेवोर कर जाता है। ये था टुनटुन का पावर। अब Zhou Yuan अपने पैर को जमीन पे मारता है और कहता है चीजवान से ये तुम्हारे लिए। इवन सुप्रीम बैटल प्लेटफॉर्म में भी क्रैक्स होने लगते हैं। चीजवान देख ही रहा था पर Zhou Yuan गायब होता है, टेलीपोर्ट होता है और इसके सामने एक मुक्का मारता है। Zhou Yuan का जो जेनेसिस की था जो कि नॉर्मली गोल्डन कलर का होता था, अब इसमें एक डार्क गोल्डन कलर मिक्स था। अब चीजवान अपने मुंह को खोलता है और एक ब्लैक ऑरा निकलती है जो कि बीस्ट के सर के रूप में बदल जाती है और Zhou Yuan के पंच से सीधा जाके टकराती है। अटैक इतना खतरनाक था कि Zhou Yuan भी पीछे हट जाता है और चीजवान भी। Zhou Yuan बस 100 फीट पीछे जाता है, वहीं चीजवान 1000 फीट। Zhou Yuan भी अब एक्साइटेड था और चीजवान को गुस्सा आ रहा था। किलिंग इंटेंट इसका बढ़ते जाता है। अब ये भी सीरियस होता है और बोलता है बीस्ट डेमन लॉर्ड ओमेन।
अब इसका लॉ डोमेन ऐसा था कि जितने भी लोगों के साथ इसने मारा होगा बीस्ट वगैरह को, वो अपने फॉर्म में बीस्ट डेमन में दिखाई देने लगते हैं स्पिरिट्स के रूप में। और चीजवान कहता है तुम भी उनमें से एक ही बनने वाले हो, यानी मैं तुम्हें भी एक बीस्ट स्पिरिट में बदल दूंगा। अब Zhou Yuan अपने युवान ब्रश को बाहर निकाल लेता है और ये जो बीस्ट वगैरह थे इनके स्पिरिट्स इनको क्रश करना शुरू कर देता है, मानो बीस्ट की वर्षा हो रही हो, और Zhou Yuan इन्हें मारते जाता है। पर Zhou Yuan हैरान था क्योंकि बंदे का लॉ डोमेन तो उसमें बहुत सारे बीस्ट थे, कितनों को तुम मारोगे? पर तभी अंदर से आवाज आती है टुनटुन की कि तुम अपना दिमाग शांत करो, मुझे फाइट करने दो। अब अचानक से एक ब्लैक होल एक्सपैंड होने लगता है जो कि टुनटुन का डिवोरिंग पावर था, और ये जो लॉ डोमेन था इससे फाइट करने लगता है। चीजुआन भी इस सीन को देखकर thousand beast blood seal attack को यूज करता है, पर टुनटुन अपने डेवोरिंग पावर से इसे भी काउंटर कर देता है। तो फिलहाल दोनों बॉडी को, मतलब Zhou Yuan की बॉडी को दोनों कंट्रोल कर पा रहे थे, स्विच कर ले रहे थे। कभी Zhou Yuan अटैक करता था, कभी टुनटुन अटैक करता था। जैसे अगर सेंट जेनेसिस आर्ट यूज करना है तो उसे Zhou Yuan ही यूज कर सकता है, टुनटुन अपने टेक्निक्स यूज कर सकता था। इधर ए आई टू वन जी वगैरह हैरान थे क्योंकि इस लेवल का बैटल ये लोग भी पहली बार ही देख रहे थे। अब Zhou Yuan के अटैक्स लगातार फियर्स होते जाते हैं और चीजवान इस चीज को नोटिस कर रहा था, और Zhou Yuan ने इस बार गोल्डन बेल अटैक को लॉन्च किया था। बदले में चीजवान भी बहुत सारे बीस्ट की पावर को यहाँ पर आगे की तरफ बढ़ा देता है, और चीजवान अब मानता नहीं है, ये अपने हार्ट का ब्लड यूज करता है और इसका जो पूरा लॉ डोमेन था इस समय वाइब्रेट करने लगता है। चीजवान इसके बॉडी से एक आयरन टेल बाहर निकलता है, बेसिकली अपने रीढ़ की हड्डी जिसे हम बोलते हैं उसे निकाल लेता है बॉडी में से और उसको एक वेपन की तरह यूज करता है। और फिर ये चिल्लाता है बीस्ट गॉड ट्रांसफॉर्मेशन, और एक हजार फीट के डेमन बीस्ट को अब देखा जा सकता था। Zhou Yuan का भी एक्सप्रेशन इस दौरान चेंज हो जाता है क्योंकि युवान के गोल्डन बेल को ये ब्लॉक कर चुका था। और बड़ी बात ये थी, ये जो डेमन अभी बना था ये इतना पावरफुल था कि स्पेस को चीर के युवान के सामने प्रकट होता है और बोलता है डाई। Zhou Yuan को ये काफी पीछे फेंक मारता है। वानशु हेवन के लोगों का अब चेहरा बदलने लगा था। बाकी किसी को अगर ये अटैक लगता तो वो सीधा मारा जाता। ए आई टू वन जी वगैरह शांत थे और फिलहाल ये बस Zhou Yuan और टुनटुन में विश्वास रख सकते थे। वही चीज वान बोलता है जो कि बीस्ट फॉर्म में था, इतने कमजोर, पर उसी समय पहाड़ों में से वो बंदा बाहर निकलता है, पर उसकी बॉडी पर स्कारलेट यानी रेड कलर के एक चमक को साथ में ग्लास लाइट को देखा जा सकता था, क्योंकि युवान ने ग्रेट फ्लेम डेविल बॉडी और सेंट ग्लास बॉडी एक साथ एक्टिवेट कर दी थी ताकि चीज वान के अटैक को ये संभाल पाए उस समय, नहीं तो ये इंजर्ड तो होता ही था। और Zhou Yuan अंदर कहता है कि टुनटुन तैयार रहो, एक बड़ा सा फायर फेंकना है। Zhou Yuan गायब होता है और अचानक से उस डेविल के सामने प्रकट होता है और युवान इस बार तैयार था, ये अपने हेवनली पनिशमेंट रून को एक्टिवेट करता है और फिर से हेवनली पनिशमेंट रॉड को बाहर निकालता है। पर इस बार युवान को इसको कंट्रोल करने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है क्योंकि इसका फाउंडेशन अभी ज़्यादा था, और सीधा इस रॉड को ये इस डेविल की तरफ चला देता है। अब चीज वान मानो फील करता है एक खतरनाक पावर इसकी बॉडी की तरफ बढ़ रहा हो। अपने बॉडी के आसपास ये एक रेड बॉल का ऑरा बना देता है, पर हेवनली पनिशमेंट रॉड इसका ये जो रेड बैरियर था उसे तोड़ने लगता है और चीजवान की बॉडी से जाके टकराता है। पर चीजवान इस रॉड को भी संभाल ले रहा था। अब जावीवान अंदर से चिल्लाता है, टुनटुन। जावीवान का चेहरा टुनटुन के सर के जैसा होने लगता है। टुनटुन और जावीवान मतलब अभी एक साथ देखे जा सकते थे। जावीवान के सर और उसके बगल में टुनटुन का सर। टुनटुन अपना मुंह खोलता है और ब्लैक क्लाउड्स वाला अपना अटैक बाहर फेंकता है और ये जो ब्लडी क्लाउड्स थे डेविल के ऊपर उसे टुनटुन डिवोर कर जाता है, एक तरह से बोले तो न्यूट्रलाइज। चीजवान चिल्लाता है कि दोनों मुझे मिल के मार रहे हो, बहुत बुरे हो। जावीवान हंसता है कि भाई खुद को तो देख पहले। अब युवान को इस मौके का फायदा मिलता है और हेवनली पनिशमेंट रॉड को ये पूरी तरह से चीजवान पर एकदम स्मैक करके मारता है, क्योंकि अब वो रेड क्लाउड्स टुनटुन संभाल रहा था तो जाओ युवान के पास पूरा मौका था। चीजवान ये फास्ट तो था पर हेवनली पनिशमेंट रॉड इससे भी ज्यादा फास्टर था और सीधा पनिशमेंट रॉड इस डेविल के सर पे जाके टकराता है। मानो समय और स्पेस एक, एक जगह रुक सा गया हो। चीजवान आके जमीन पे गिरता है और पूरी धरती मानो कांप सी जाती है। इसके बॉडी में अब क्रैक आने लगे थे। ये अपने बीस्ट फॉर्म, जो उसका ओरिजिनल बीस्ट फॉर्म था, ये उसमें अब लौट आता है, नहीं तो पहले ये डेविल के जैसा बन गया था। हेवनली पनिशमेंट रॉड का जो पावर था इसके लाइफ फोर्स को डिस्ट्रॉय कर रहा था, तो ये तुरंत नहीं मरता है जैसा कि चीक्यू मर गया था जब युवान ने इस पर पनिशमेंट रॉड को यूज किया था। चीज़ ये मर तो रहा था पर जावीवान की तरफ देखता है। मानना पड़ेगा तुम्हें, गुयुवान हेवन में भी तुमने मिरेकल क्रिएट किया था। जावीवान कहता है लेकिन कुछ भी हो, तुम जो करने आए थे वो तो अब पूरा नहीं हो पाएगा। चीज़वान हंसता है कि तुम अभी बच्चे हो। जावीवान देखता है कि चीज़वान की बॉडी में वो जो पावर था वो गायब सा हो जाता है। जावीवान को लगता है कि चीज़वान अभी मर नहीं रहा है, ऐसा क्यों? जावीवान अब पीछे हटने लगता है और ये टुनटुन से कहता है कुछ तो गड़बड़ है इसकी बॉडी में। चीज़वान अब कैसे भी खड़े होने की कोशिश कर रहा था और एक सील बनाता है और अपने चेस्ट पर ऐसा दे मारता है और कहता है ओ ग्रेट वन, मैं चीज़वान बेकार हूँ, मैं इस मिशन को पूरा नहीं कर पाया जो आपने मुझे दिया था। अब इसके जो बॉडी का ब्लड था वो बाहर आने लगता है, अलग लेवल का पेन था। चीज़वान का जो बैक था वो फटने लगता है और वहां से एक हाथ बाहर आ रहा था। एक छोटा सा बच्चा दिखता है जो कि ब्लड में ऐसा सना हुआ था और वो बोलता है कि चीज़वान तुम सच में एक ट्रैश हो, मैंने तुम्हें इतना सपोर्ट दिया था फिर भी मुझे बाहर आना पड़ा, तुम एविल बीस्ट क्लैन वाले किसी काम के नहीं हो। जावीवान इसको समझ में नहीं आ रहा था, ये एकदम असमंजस की स्थिति में था कि सबसे बड़ा मास्टरमाइंड तो ये बच्चा था जो कि चीज़वान की बॉडी में था और ये जो भी था ये एक सैक्रेड रेस का सेंट एक्सपर्ट था।